हेलो स्टूडेंट्स, इस video में हम स्टार्ट करेंगे रिएक्शंस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स। तो फर्स्ट ईयर chemistry की न्यू बुक से हम ये स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक, और इसका हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो फर्स्ट चैप्टर के अंदर हमें रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स के बारे में पढ़ना है। तो इसके अंदर आज हम स्टार्ट करेंगे reactions of representative elements. Representative elements कौन से एलिमेंट्स हैं? ये वो एलिमेंट्स हैं जो s block elements और पी ब्लॉक एलिमेंट्स को मिलाकर बनते हैं। अब s block elements और पी ब्लॉक एलिमेंट्स ये दोनों मिलकर रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स कहलाते हैं। आज हम इसके अंदर s ब्लॉक के अंदर एलिमेंट्स के रिएक्शंस को देखेंगे और पी ब्लॉक के हम बाद में नेक्स्ट video में देखेंगे। तो सबसे पहले s block elements कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं? जो वन ग्रुप और टू ए ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं इन्हें हम s block elements कहते हैं। वन ए ग्रुप के जो है एलिमेंट्स अल्कली मेटल्स और टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहलाते हैं। ये दोनों मिलकर s block elements कहलाते हैं। ये हाईली रिएक्टिव एलिमेंट्स हैं, ये बहुत ही जल्दी रिएक्शन कर लेते हैं किसी भी एलिमेंट से, and they also can easily lose their electrons, और ये जल्दी अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ करते हैं। लूज़ क्यों करते हैं? क्योंकि इनके पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है और ये हाईली, जो इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी है वो भी कम होती है, तो इसीलिए इनका जो इलेक्ट्रॉन है वो लूज़ करना बहुत ही ईजी होता है इनकी लो आयोनाइजेशन एनर्जी की वजह से। आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है? ये वो एनर्जी है जो किसी भी इलेक्ट्रॉन को एक एटम से रिमूव करने के लिए चाहिए होती है। तो आयोनाइजेशन एनर्जी लो होने की वजह से इनका इलेक्ट्रॉन जल्दी से रिमूव हो जाता है और किसी और एटम का हिस्सा बन जाता है। अब हम वन ए ग्रुप और टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स का जो रिएक्शंस हैं वो देखने वाले हैं। सबसे पहले जो है ऑक्सीजन के साथ ये कैसे रिएक्शंस करते हैं। ऑक्सीजन के साथ कोई भी एटम जब रिएक्शन करता है तो वो ऑक्साइड्स बनाता है। तो यहाँ पर भी जो अल्कली मेटल्स हैं और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं ये मेटल ऑक्साइड्स बनाते हैं, और ये ऑक्साइड्स, ये जो मेटल ऑक्साइड्स हैं ये तीन तरह के होते हैं। एक हमारे पास है, एक हमारे पास है नॉर्मल ऑक्साइड जो कि नॉर्मल होता है। और नॉर्मल अंदर, नॉर्मल के अंदर जो है ऑक्सीजन की जो वैलेंसी होती है वो माइनस टू होती है। तो याद रहे जब भी ऑक्सीजन की वैलेंसी माइनस टू हो तो मतलब ये है ये नॉर्मल ऑक्साइड है। उसके बाद दूसरे तरह के ऑक्साइड होते हैं जिन्हें पर ऑक्साइड कहा जाता है, और पर ऑक्साइड के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है हमारे ऑक्सीजन की माइनस वन। तो ऑक्सीजन की माइनस वन अगर ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाए तो मतलब पर ऑक्साइड है ये। उसके बाद हमारे पास जो लास्ट के एलिमेंट्स कुछ बचते हैं वो सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं। सुपर ऑक्साइड्स का मतलब है ऑक्सीजन की वैलेंसी या फिर ऑक्सीजन की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो माइनस वन अपॉइंट टू होगी। तो माइनस हाफ जो है वो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है सुपर ऑक्साइड्स के अंदर। अब यहाँ पर जो, अ, वन ए ग्रुप के अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो कौन-कौन से ऑक्साइड्स यहाँ पर बनाते हैं।
सबसे पहले है लिथियम। लिथियम जो है ये नॉर्मल ऑक्साइड बनाता है, सोडियम उसके बाद पर ऑक्साइड बनाता है और बाकी के सारे जो एलिमेंट्स हैं वो सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं। तो ये बात आपको याद रखनी है कि नॉर्मल ऑक्साइड कौन बनाता है और पर ऑक्साइड यहाँ पर कौन बना रहा है। और उसके बाद हम इसके रिएक्शंस को देखते हैं और ये रिएक्शंस जो है वो बहुत ही सिंपल हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास रिएक्शंस हैं लिथियम के। लिथियम जो है ये ऑक्सीजन से जब रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर बनेगा लिथियम ऑक्साइड और साथ में हमारे पास जो है ये लिथियम ऑक्साइड नॉर्मल ऑक्साइड होगा और इसे हम लिथियम ऑक्साइड ही कहेंगे। अब लिथियम यहाँ पर और ऑक्सीजन यहाँ पर रिएक्शन कर रहे हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन की जो वैलेंसी होगी वो माइनस टू होगी, तो यहाँ पर माइनस टू है ऑक्सीजन की वैलेंसी और यहाँ पर लिथियम की वैलेंसी प्लस वन है। माइनस टू और प्लस वन जब आपस में मिलेंगे तो यहाँ पर लिथियम के एक मॉलिक्यूल के अंदर दो लिथियम चाहिए होंगे, क्योंकि प्लस वन है इसकी वैलेंसी और यहाँ पर ऑक्सीजन की प्लस माइनस टू है। तो इस तरह से यहाँ पर दो वैलेंसी हो जाएंगी, दो वैलेंसी हो जाएंगी हमारे लिथियम की। तो लिथियम का प्लस वन और प्लस वन प्लस टू हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर हमारे पास ऑक्सीजन की जो है ये माइनस टू है, तो प्लस टू और माइनस टू ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे और इस तरह से न्यूट्रल ये हमारे पास मॉलिक्यूल बन जाएगा। यहाँ पर इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पर टू लगा देंगे और यहाँ पर फोर लिथियम लगा देंगे, तो इस तरह से नॉर्मल ऑक्साइड बन जाएगा लिथियम का। उसके बाद हम सोडियम देखेंगे। सोडियम का यहाँ पर क्या है, सोडियम की वैलेंसी जो है ये प्लस वन है और यहाँ पर जो ऑक्सीजन की है ये माइनस वन है, क्योंकि ये पर ऑक्साइड है तो पर ऑक्साइड के अंदर इसकी जो ऑक्सीजन की वैलेंसी है वो माइनस वन होती है। अब यहाँ पर ऑक्सीजन की माइनस वन है और इस यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, सॉरी ऑक्सीजन की यहाँ पर माइनस वन है तो दो ऑक्सीजन है प्लस वन माइनस टू हो गई और यहाँ पर सोडियम की दो हैं तो प्लस माइनस टू हो प्लस टू हो गई। तो इस तरह से माइनस टू प्लस टू यहाँ पर कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पर जो पर ऑक्साइड बन गया है सोडियम का एन टू ओ टू, ये पर ऑक्साइड है सोडियम का। पोटेशियम के अंदर देखें तो पोटेशियम के अंदर जो ये सुपर ऑक्साइड है तो इसके अंदर ऑक्सीजन की valency minus one upon two होगी। यहाँ पर ऑक्सीजन गैस है तो ये दो ऑक्सीजन है और दो ऑक्सीजन की जो वैलेंसी होगी यहाँ पर मिला के ये पूरी माइनस वन हो जाएगी। तो माइनस वन इसकी जो है वो वैलेंसी होगी यहाँ पर ऑक्सीजन की और पोटेशियम की प्लस वन है तो इस तरह से के और ओ टू ये आपस में मिलकर के ओ टू बना देंगे और ये के ओ टू ये एक सुपर ऑक्साइड है, इसे हम पोटेशियम सुपर ऑक्साइड पढ़ेंगे। इसका नाम है पोटेशियम सुपर ऑक्साइड, इसका नाम है सोडियम परऑक्साइड। बाकी नॉर्मल ऑक्साइड में हम नॉर्मल नहीं कहेंगे, सिर्फ ऑक्साइड ही बोलते हैं, तो लिथियम ऑक्साइड है ये। उसके बाद ये इनके रिएक्शन सेम ही हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन की valency minus one upon two है, दो ऑक्सीजन है तो माइनस वन हो गई और इस तरह से रूबिडियम की प्लस वन है और ये प्लस वन और इसकी माइनस वन ये आपस में मिलकर रूबिडियम पर सुपर ऑक्साइड बना देंगे। यहाँ पर ऑक्सीजन जो है दो लग जाएंगे एक रूबिडियम के साथ। सीजियम के अंदर भी यही होगा, सीजियम सुपर ऑक्साइड बन जाएगा और यहाँ पर ये हमारे पास ऐसे रिएक्शन हो गए ऑक्सीजन के साथ।
उसके बाद टू ए ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनके रिएक्शन हम देख लेते हैं ऑक्सीजन के साथ। तो यहाँ पर अल्कलाइन अर्थ मेटल्स जो हैं ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करते हैं, लेकिन बहुत ही हाई टेम्परेचर पर। ये इसको अगर कम टेम्परेचर पर हम रिएक्शन कराएं तो ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन नहीं करेंगे। अब इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स आते हैं? बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंटियम और बेरियम। ये जो है ये टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स हैं। इनके अंदर बेरिलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम जो हैं ये हमारे पास नॉर्मल ऑक्साइड बनाते हैं, बाकी स्ट्रोंटियम और बेरियम ये परऑक्साइड्स बनाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, beryllium, magnesium, calcium normal oxide बनाते हैं, स्ट्रोंटियम, बेरियम परऑक्साइड्स बनाते हैं। अब यहाँ पर दो इक्वेशंस हैं इन दोनों की, एक हमारे पास नॉर्मल ऑक्साइड की इक्वेशन है, एक हमारे पास जो है परऑक्साइड की इक्वेशन है। तो नॉर्मल ऑक्साइड की जगह पर बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम आ सकते हैं और परऑक्साइड की जगह पर हमारे पास, अ, स्ट्रोंटियम और बेरियम आ सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पता है ये जो एम है, इस एम का मतलब क्या है? एम का मतलब है बेरिलियम, मैग्नीशियम या कैल्शियम, कोई भी यहाँ पर मेटल आ जाएगा। और इस यहाँ पर भी एम का मतलब यही है कि बेरिलियम, मैग्नीशियम या कैल्शियम इसके अंदर आ जाएगा। अब या फिर नीचे वाली इक्वेशन के अंदर जो एम है इसके अंदर स्ट्रोंटियम और बेरियम आ सकता है। तो यहाँ पर दो एम होंगे, मतलब दो बेरिलियम होंगे, दो मैग्नीशियम होंगे, दो कैल्शियम होंगे, या कोई भी यहाँ पर एलिमेंट होगा। और ऑक्सीजन के साथ जो रिएक्शन करेगा तो टू एम ओ बनेगा, तो टू बी ई ओ बन सकता है, टू एम जी ओ बन सकता है। इस तरह से ये हमारे पास रिएक्शन हो जाएगा। और दूसरा हमारे पास यहाँ पर क्योंकि इनकी जो वैलेंसी है वो क्या है, यहाँ पर इनकी वैलेंसी प्लस टू है और ऑक्सीजन की यहाँ पर वैलेंसी कितनी होगी, ऑक्सीजन की यहाँ पर नॉर्मल ऑक्साइड है तो ऑक्सीजन की वैलेंसी होगी माइनस टू, तो प्लस टू और माइनस टू ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पर सिंगल हमारे पास ये ऑक्सीजन लगेगा, इसके साथ एक ऑक्सीजन लगेगा और दो ऑक्सीजन है तो यहाँ पर दो लगा देंगे और इसके साथ भी दो लगा देंगे, तो बैलेंस इक्वेशन हो जाएगी। यहाँ पर एम है, इसके अंदर इसकी जो वैलेंसी है ये प्लस टू है और यहाँ पर ऑक्सीजन की वैलेंसी क्या होगी, माइनस वन, क्योंकि ये पर ऑक्साइड है तो माइनस वन होगी। अब माइनस वन होगी तो यहाँ पर हमें माइनस टू बनाना है क्योंकि यहाँ पर प्लस टू है तो यहाँ पर दो ऑक्सीजन लगा देंगे, दो ऑक्सीजन इसके साथ मिल जाएंगे तो यहाँ पर इसकी माइनस टू वैलेंसी इसके प्लस टू वैलेंसी के साथ सेटिस्फाई हो जाएगी और हमारे पास जो है वो पर पर ऑक्साइड बन जाएगा, स्ट्रोंटियम पर ऑक्साइड या बेरियम पर ऑक्साइड बन जाएगा। तो इस तरह से ये रिएक्शन करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास देखें ये नॉर्मल ऑक्साइड का मैग्नीशियम के साथ एक ऑक्साइड बना हुआ है और यहाँ पर परऑक्साइड का बेरिलियम के साथ एक ऑक्साइड बना हुआ है। तो ये हमारे पास बेरियम है, सॉरी बेरियम के साथ ऑक्साइड है बी ए, और इसके अंदर यहाँ पर ओ टू है, बी ए ओ टू बन गया। क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन की जो वैलेंसी होगी वो माइनस वन होगी, बेरिलियम की प्लस टू होगी, तो यहाँ पर दो ऑक्सीजन लगेंगे, यहाँ पर ये वैलेंसी माइनस टू हो जाएगी और यहाँ पर ये हमारे पास बेरिलियम ऑक्साइड बन जाएगा। मैग्नीशियम के अंदर भी हमारे पास यहाँ पर प्लस टू मैग्नीशियम की है, माइनस टू ऑक्सीजन की है, तो मैग्नीशियम और ऑक्साइड ऑक्सीजन आपस में मिलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बना देंगे और ये हमारे पास इसको बैलेंस कर देंगे यहाँ पर टू लगाकर, तो ये हमारे पास रिएक्शन हो गया।
उसके बाद हम देखेंगे रिएक्शन विद वाटर। वाटर के साथ अल्कली मेटल्स कैसे रिएक्ट करते हैं। Alkali metals react with water to produce metal hydroxides. तो जब भी अल्कली मेटल्स या फिर अल्कलाइन अर्थ मेटल्स वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तो ये हाइड्रोक्साइड्स बनाएंगे। तो हाइड्रोक्साइड क्या हैं? किसी भी मेटल के साथ अगर आप ओ एच लगा दें तो इसे हम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। तो यहाँ पर मेटल हाइड्रोक्साइड्स बनेंगे और उसके साथ साथ यहाँ पर हाइड्रोजन गैस भी मिलेगी हमें। तो यहाँ पर मेटल हाइड्रोक्साइड बनेंगे और हाइड्रोजन गैस मिलेगी इस रिएक्शन से। इसकी इंटेंसिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, मतलब बहुत ही वायलेंट तरीके से ये रिएक्शंस होते हैं। ऐसे रिएक्शंस जिसमें बहुत ही ज़्यादा हीट निकले या फिर धमाका होने लगे, एक्सप्लोजन होने लगे, इन्हें हम वायलेंट रिएक्शंस कहते हैं। तो इसके अंदर लिथियम जो है ये नॉर्मल रिएक्शन कर लेता है। बाकी नीचे हम जाएंगे जैसे ही लिथियम, सोडियम, पोटेशियम या फिर सीजियम तक जाएंगे तो सीजियम जो है ये बहुत ही ख़तरनाक तरीके से रिएक्शन करता है वाटर के साथ। अगर हम सीजियम को पुट कर देंगे वाटर के अंदर तो क्या होगा, यहाँ पर एक वो धमाका हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा हीट निकलने लगेगी इससे। अब यहाँ पर ये एक हमारे पास इक्वेशन है टू एम, मतलब यहाँ पर कोई भी मेटल आ जाएगा, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium कोई भी आ सकता है। यहाँ पर वाटर के साथ जैसे ही रिएक्शन करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा और इसके साथ हमें हाइड्रोजन गैस मिलेगी। अब ये कैसे बनता है, यहाँ पर हमारे पास इसकी इक्वेशन है, ये देख लें। सोडियम है यहाँ पर, जैसे सोडियम को हमने ले लिया और इसको वाटर के साथ रिएक्शन करवाया है तो यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड बन गया और एच टू बन गया। अब देखें ये वाटर है, ये वाटर जब भी रिएक्शन करता है तो ये टूट जाता है हाइड्रोजन आयन और ओ एच आयन के अंदर। तो यहाँ पर भी ये वाटर हाइड्रोजन आयन और ओ एच आयन के अंदर टूट जाएगा और यहाँ पर हमने वाटर के दो मोल्स लगाए हैं तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन और दो ओ एच के आयन्स बनेंगे। ये सोडियम के साथ ये वाला, क्योंकि ये नेगेटिव इसके इसके ऊपर चार्ज जो है ये नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव सोडियम के से साथ जो है रिएक्शन कर लेगा और यहाँ पर सोडियम की वैलेंसी प्लस वन है, इसकी माइनस वन है, तो ये आपस में रिएक्शन कर लेंगे और सोडियम हाइड्रोक्साइड बना देंगे। साथ में हमारे पास ये दो हाइड्रोजन है तो ये आपस में रिएक्शन। उसके बाद है alkaline earth metals. Alkaline earth metals beryllium does not react with cold steam. Cold या स्टीम के साथ जो बेरिलियम है ये रिएक्ट नहीं करता, मतलब बेरिलियम जो है ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता, लेकिन मैग्नीशियम जो है ये वाटर के साथ या स्टीम के साथ रिएक्ट कर लेता है। तो बेरिलियम क्यों नहीं करता? क्योंकि ये बेरिलियम एक, एक बार जो है वो ऑक्साइड लेयर बना लेता है अपने ऊपर, क्योंकि ये सबसे पहले क्या करता है, ऑक्साइड ऑक्सीडेशन कर लेता है, ऑक्साइड जो ऑक्सीजन है उससे रिएक्ट कर लेता है और अपने जो है एक तरह की अपने ऊपर एक लेयर बना लेता है। ये लेयर जो है स्टेबल होती है और ये दोबारा किसी और ऑक्सीजन से मिलने की इजाज़त नहीं देगी देती। बेरिलियम के ऊपर एक तरह की लेयर बन जाती है और उसके बाद ये बेरिलियम किसी दूसरे ऑक्सीजन एटम से रिएक्ट नहीं कर पाता, क्योंकि ये एक ऊपर ऑक्साइड की लेयर पहले से आ चुकी है।
तो ये एक बैरियर बन जाती है। तो इसीलिए बेरिलियम और मैग्नीशियम तो रिएक्ट नहीं कर पाते, बाकी के जो एलिमेंट्स हैं वो रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ, वाटर के साथ। और ये वाटर के साथ कैसे रिएक्ट करेंगे, यहाँ पर एक इक्वेशन है जिसके अंदर यहाँ पर एम की जगह मैग्नीशियम, कैल्शियम और स्ट्रोंटियम और बेरियम आ सकते हैं, क्योंकि ये चार एलिमेंट्स जो है ये रिएक्शन कर सकते हैं। मैग्नीशियम भी थोड़ा सा रिएक्शन कर लेता है स्टीम के साथ, लेकिन बेरिलियम यहाँ पर जो है वो ये रिएक्शन नहीं करता। अब यहाँ पर इसकी जगह आ जाएगा कैल्शियम या फिर कोई एटम आ जाएगा और ये वाटर के साथ जब रिएक्शन करेगा तो ये हमारे पास बनाएगा हाइड्रोक्साइड, मेटल हाइड्रोक्साइड बनाएगा। यहाँ पर अगर कैल्शियम है तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा। तो इसकी अगर हम वैलेंसी देखें तो यहाँ पर जो एलिमेंट आएगा उसकी वैलेंसी प्लस टू होगी, क्योंकि ये सेकंड ग्रुप से है। और यहाँ पर वाटर जो है ये भी टूट जाएगा हाइड्रोजन आयन और ओ एच आयन के अंदर। यहाँ पर ये रिएक्शन देख सकते हैं, कैल्शियम है, कैल्शियम वाटर के साथ रिएक्शन कर रहा है तो यहाँ पर हमारे पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है। वाटर जो है ये टूट जाता है हाइड्रोजन आयन और ओ एच आयन के अंदर, क्योंकि ओ एच आयन के पास यहाँ पर क्या है, नेगेटिव चार्ज है, तो यहाँ पर इसके पास पॉजिटिव चार्ज है, प्लस टू चार्ज है इसके पास, कैल्शियम के पास। अब ये कैल्शियम इस ओ एच आयन से रिएक्ट कर लेगा, दो ओ एच आयन मिलकर कैल्शियम से रिएक्ट करेंगे और यहाँ पर सी ए ओ एच टू बना लेंगे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा ये। यहाँ पर कैल्शियम की जो है ये प्लस टू वैलेंसी है और यहाँ पर ओ एच की जो है माइनस वन है, दो ए ओ एच मिलकर माइनस टू वैलेंसी बनाते हैं और ये आपस में वैलेंसी सेटिस्फाई हो जाती है, जिससे ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। साथ में ये जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन है ये आपस में मिलकर ओ एच एच टू जो गैस है ये बना लेंगे और यहाँ पर हाइड्रोजन गैस भी इसके साथ मिल जाती है। तो इस तरह से ये हमारे पास एक रिएक्शन हो गया वाटर का, वाटर के साथ टू ए ग्रुप का। उसके बाद है रिएक्शन विद हेलोजेंस। अब ये वन ए और टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स हेलोजन के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। हेलोजन हम कैसे कहते हैं? हेलोजन हम सेवन ए ग्रुप के एलिमेंट्स को कहते हैं जिसके अंदर हमारे पास chlorine, fluorine, chlorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine और एस्टेटीन आते हैं। तो ये एलिमेंट्स जो है ये हेलोजेंस कहलाते हैं। इसके अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन आते हैं। इनके साथ रिएक्शन होता है अल्कली मेटल्स का। Alkali metals react vigorously with halogens. Vigorously मतलब है बहुत एक्टिवली, बहुत ही ख़तरनाक तरीके से ये रिएक्शंस करते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर क्या होगा, अल्कली मेटल्स जो है ये रिएक्ट करेंगे हेलोजन से और मेटल हेलाइड्स बनाएंगे। जब भी हेलोजन्स के, हेलोजन से किसी एलिमेंट का जब रिएक्शन होता है तो वो हेलाइड बनाते हैं, तो मेटल हेलाइड्स यहाँ पर बनेंगे। The reaction involve the transfer electron from alkali metals to halogen.
ये इसके अंदर आयोनिक बॉन्ड बनेंगे और आयोनिक के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफ़र होती है। तो यहाँ पर अल्कली मेटल से हेलोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होंगे। तो अल्कली मेटल जो है ये इलेक्ट्रॉन लूज़ कर देंगे और हेलोजन इलेक्ट्रॉन लूज़ कर देंगे और हेलोजन जो है ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। तो यहाँ पर एक रिएक्शन लिखा हुआ है two M plus X two. X हम ज़ाहिर करते हैं हेलोजन को, तो यहाँ पर एक्स की जगह कोई भी हेलोजन आ जाएगा, एम की जगह कोई भी अल्कली मेटल आ जाएगा, जैसे कि lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, और यहाँ पर हमारे पास जो है वो टू एम एक्स बन जाएगा। अब यहाँ पर इसकी अगर हम वैलेंसीज़ को देखें तो यहाँ पर इसकी जो वैलेंसी है मेटल की, यहाँ पर ये प्लस वन होगी, क्योंकि यहाँ पर वन ए ग्रुप के एलिमेंट की प्लस वन वैलेंसी होती है। हेलोजन की वैलेंसी जो है वो माइनस वन होती है, तो हेलोजन यहाँ पर ज़्यादातर माइनस वन वैलेंसी शो करते हैं। अब ये माइनस वन और यहाँ पर प्लस वन, तो ये यहाँ पर अगर क्लोरीन होता तो ये क्लोरीन हमेशा ये हेलोजन जो है ये गैसेस की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, तो है ये क्लोरीन अगर होगा तो सी एल टू की शक्ल में होगा। तो यहाँ पर हेलोजन जो है वो एक्स टू की शक्ल में यहाँ पर मिलते हैं और इसकी वैलेंसी जो है ये माइनस टू हो जाती है। अगर दो मिलेंगे तो माइनस टू वैलेंसी होगी। तो यहाँ पर दो हम मेटल्स लगा देते हैं, कोई भी सोडियम पोटेशियम। तो अब यहाँ पर जो बनेगा वो टू एम एक्स या फिर ये कोई भी मेटल हैलाइड यहाँ पर बन सकता है। अगर हम इसका कोई रिएक्शन देख लें यहाँ पर तो, तो यहाँ पर हमारे पास एक रिएक्शन है हेलो हेलोजन के साथ, जिसमें हमने सोडियम का रिएक्शन दिखाया है। तो ये सोडियम है और ये क्लोरीन के साथ रिएक्शन कर रहा है। हेलोजन जो है ये गैसेस के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। सी एल टू ये क्लोरीन गैस है, हेलोजन है, तो इसका रिएक्शन हो रहा है सोडियम के साथ और हमारा N A C L sodium chloride बन रहा है। इनके बीच में जो हमारे पास होगा वो आयोनिक बॉन्ड होगा। अब यहाँ पर क्लोरीन दो हैं तो ये इसको हम दो मोल हमने कर दिया। अब यहाँ पर क्लोरीन की जो वैलेंसी होगी वो माइनस वन होगी और यहाँ पर सोडियम की प्लस वन होगी। तो दो सोडियम है प्लस टू हो जाएगी और दो क्लोरीन है तो माइनस टू हो जाएगी। वैलेंसी दोनों की सेटिस्फाई और इस तरह से हमारे पास साल्ट बन जाएगा, कॉमन साल्ट, और ये हेलोजन का रिएक्शन हुआ है सोडियम के साथ। दूसरा हमारे पास है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, और ये भी रिएक्शन करते हैं लेकिन बहुत ही कम एक्सटेंट पर, मतलब कम रिएक्शन करते हैं, लेकिन इनका रिएक्शन होता है। यहाँ पर कैल्शियम है, कैल्शियम की जो वैलेंसी है वो प्लस टू है और क्लोरीन यहाँ पर फिर से वही गैस है तो इसकी वैलेंसी है माइनस वन, माइनस वन और इनकी प्लस टू वैलेंसी है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर हम एक कैल्शियम लगाएंगे और दो क्लोरीन साथ में लगा देंगे, तो कैल्शियम क्लोराइड हमारे पास बन जाएगा और सी एल टू आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इसकी माइनस वन है क्लोरीन की, तो यहाँ पर दो क्लोरीन एक कैल्शियम के की वैलेंसी को सेटिस्फाई करेंगे और कैल्शियम क्लोराइड बन जाएगा।
अब अब हम पढ़ेंगे रिएक्शन विद नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन के साथ कैसे रिएक्शन होगा अल्कली मेटल्स का और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स का। Nitrides are formed when both alkali metals and alkaline earth metals react with nitrogen. तो इसके, इस केस में नाइट्राइड्स बनते हैं और नाइट्राइड्स क्या होते हैं, इसके अंदर अल्कली मेटल्स या अल्कलाइन अर्थ मेटल्स और उनका नाइट्रोजन का जो है वो बॉन्ड होता है साथ में, तो ये नाइट्राइड्स कहलाते हैं, मेटल नाइट्राइड्स। अब इनका जो जनरल फार्मूला होता है नाइट्राइड्स का वो एम थ्री एन होता है, एन की जगह नाइट्रोजन और एम की जगह जो है वो कोई भी मेटल आ सकता है। अल्कलाइन अर्थ मेटल का होता है एम थ्री एन टू, इसके अंदर एन जो है वो टू हो जाता है। तो अब इनका जनरल फार्मूले को हमारा ज़्यादा काम नहीं है, हम कंपाउंड्स को देखेंगे। सबसे पहले नाइट्रोजन की जो वैलेंसी है वो कितनी है, नाइट्रोजन की वैलेंसी माइनस थ्री है और यहाँ पर जो हमारे पास मेटल कोई भी आएगा उसकी वैलेंसी होगी प्लस वन, क्योंकि ये अल्कली मेटल्स है तो इसकी वैलेंसी प्लस वन होगी। अब यहाँ पर हम रिएक्शन करेंगे इसका, तो अगर हम नाइट्रोजन जो है वो हमेशा दो ही आएंगे नाइट्रोजन के, डायटोमिक गैस है तो ये एट, ए, हमारी एटॉमिक शक्ल में नहीं होगी, एक मॉलिक्यूल की शक्ल में होगा, तो ये गैस यहाँ पर आ जाएगी। अब इसके अंदर इसकी जो वैलेंसी एक की है वो माइनस थ्री है, तो यहाँ पर एक नाइट्रोजन को सेटिस्फाई करने के लिए हमें थ्री मेटल्स लगाने होंगे यहाँ पर, तो हम तीन यहाँ पर मेटल लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर दो नाइट्रोजन है तो हम सिक्स मेटल्स यहाँ पर लगाएंगे। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पर जो कंपाउंड बनेगा वो एम के साथ, एन के साथ थ्री हमें मेटल्स लगाने होंगे, क्योंकि एक नाइट्रोजन के साथ थ्री मेटल्स लगाने तो हमारे पास ये एम थ्री एन बन जाएगा और यहाँ पर दो मोल्स बनेंगे इसके, तो इस तरह से हमारे पास ये रिएक्शन होगा। तो यहाँ पर जो वैलेंसी होगी ये माइनस प्लस वन है और इसकी नाइट्रोजन की माइनस थ्री है, तो हम इसमें तीन अगर हम लगा देंगे तो ये प्लस थ्री हो जाएगी और इसकी भी प्लस थ्री हो जाएगी और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो एम थ्री एन हो जाएगा। और ये इसके दो मोल्स बनेंगे क्योंकि ये सिक्स हैं और ये टू है, तो इस तरह से इसके दो मोल्स बन जाएंगे। एम की जगह यहाँ पर क्या आ सकता है, एम की जगह lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium सारे एलिमेंट्स वन ए ग्रुप के आ सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है जो अल्कली अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं सेकंड ए ग्रुप के, इसके अंदर क्या होगा, इनकी वैलेंसी प्लस टू है और यहाँ पर नाइट्रोजन की माइनस थ्री है। अब प्लस टू है और माइनस थ्री इनकी वैलेंसी है, तो हमारे पास हमें क्या करना है, माइनस यहाँ पर एन टू है तो ये इसकी वैलेंसी सिक्स हो गई। अब यहाँ पर हम तीन मेटल्स लगा देंगे तो इसकी भी वैलेंसी प्लस सिक्स हो जाएगी, तो माइनस सिक्स प्लस सिक्स आपस में कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पर ये जो है वो तीन मेटल्स लग जाएंगे और दो नाइट्रोजन लग जाएंगे, तो three M three N two हो जाएगा। एम की जगह यहाँ पर बेरिलियम हो सकता है, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बेरियम सारे जो है ये नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन कर सकते हैं। तो अगर हम इसका कोई एक रिएक्शन देख लें तो यहाँ पर हमारे पास नाइट्रोजन का एक रिएक्शन है जिसके अंदर हमारे पास क्या है, सोडियम है।
छः सोडियम हमने मिला दिए हैं नाइट्रोजन के साथ और यहाँ पर जो है वो एन टू इसकी वैलेंसी माइनस थ्री और इसकी वैलेंसी प्लस वन। हमने तीन नाइट्रोजन लगाए एक नाइट्रोजन के साथ तो हमारे पास बन गया N three N A three N. तो ये हमारे पास सोडियम नाइट्राइड बन गया और उसके साथ इसके यहाँ पर दो नाइट्रोजन है तो हमने दो लगा दिया जिससे ये सिक्स हो गया। तो इस तरह से ये हमारे पास दो मोल हो छः मोल हो गए सोडियम के और यहाँ पर हमें दो मोल मिले हैं सोडियम नाइट्राइट के। अब इसके अंदर यहाँ पर नीचे देखें कैल्शियम है, कैल्शियम के थ्री मोल्स हमने लगा दिए हैं नाइट्रोजन के साथ, इसकी वैलेंसी माइनस थ्री और सो कैल्शियम की जो है वो प्लस टू, तो प्लस टू है। अब हमने यहाँ पर जो दो नाइट्रोजन लगाए हैं तो इसकी हो जाएगी माइनस सिक्स, माइनस सिक्स। अब हमने यहाँ पर तीन जो है वो कैल्शियम लगाने हैं ताकि ये सिक्स हो जाए, प्लस सिक्स। अब यहाँ पर M three N, three calcium और टू नाइट्रोजन, तो ये थ्री कैल्शियम और टू नाइट्रोजन ये हमारे पास आ गए, कैल्शियम नाइट्राइड कहलाता है ये। तो इस तरह से ये हमारे पास रिएक्शन हो गया नाइट्रोजन के साथ। उसके बाद हम आते हैं हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन कैसे होगा। हाइड्रोजन के साथ अल्कली मेटल्स और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स रिएक्शन करते हैं और ये डिफरेंट टेम्परेचर पर ये रिएक्शन होता है और ये आयोनिक हाइड्राइड्स बनाते हैं। आयोनिक हाइड्राइड्स क्या होते हैं? जिसके अंदर हाइड्रोजन का जो है वो आयोनिक बॉन्ड हो मेटल के साथ। आयोनिक बॉन्ड कैसे बनता है? मेटल के साथ जो है हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन देंगे ये मेटल्स, तो ये हाइड्रोजन जो है वो एक आयोनिक बॉन्ड बना लेता है। यहाँ पर एम की जगह मेटल आ जाएगा और यहाँ पर एच टू गैस आ रही है। अब इसके अंदर इसकी जो है वो माइनस वन वैलेंसी है, इनकी प्लस वन वैलेंसी है। तो इस तरह से ये हमारे पास रिएक्शन करेंगे और हमारे पास एम एच बन जाएगा। यहाँ पर मेटल आएगा, यहाँ पर ये हाइड्रोजन है, एम एच बन जाएगा। और अगर हम इसको यहाँ पर टू है, दो हाइड्रोजन है, तो हम इसको दो से बैलेंस कर देंगे। ये हमारे पास रिएक्शन हो गया। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम यहाँ पर आ सकते हैं एम की जगह पर। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट पर जो अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं ये भी रिएक्शन करते हैं हाइड्रोजन के साथ। इसके अंदर हाइड्रोजन की जो वैलेंसी होगी माइनस वन होगी और अल्कलाइन अर्थ मेटल की प्लस टू है, तो यहाँ पर एक अल्कलाइन अर्थ मेटल से दो हाइड्रोजन लग जाएंगे। तो एक अल्कलाइन अर्थ मेटल है और ये दो हाइड्रोजन है। यहाँ पर एम की जगह कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, बेरियम आ सकता है, क्योंकि मैग्नीशियम और हमारे पास जो मैग्नीशियम और बेरिलियम है ये रिएक्शन नहीं करते इस हाइड्रोजन के साथ। रिएक्शन क्यों नहीं करते? वही सेम रीज़न है, वो अपने आसपास जो है वो ऑक्साइड की लेयर बना लेते हैं। उसके बाद रिएक्शन हमारे पास है अल्कोहल के साथ। अल्कोहल के साथ जो रिएक्शन है ये वन ए ग्रुप वाले ज़्यादा करते हैं, मतलब ये विगरसली करते हैं, तो जल्दी से रिएक्शन कर लेते हैं वन ए ग्रुप के एलिमेंट्स। बाकी जो टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स हैं वो सही से रिएक्शन नहीं करते अल्कोहल के साथ, उनकी रिएक्टिविटी बहुत लिमिटेड होती है, मतलब बहुत ही कम रिएक्शन करते हैं। अब अल्कोहल जो है, हम एक कॉमन अल्कोहल यहाँ पर लेते हैं जो है इथाइल अल्कोहल और उसका फार्मूला है C two H five O H. Actually alcohol एक पूरी फैमिली है हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, हाँ, ये हम उसमें पढ़ेंगे। तो इसका फार्मूला हमारे पास होता है सी एन एच टू एन और plus one O H. तो ये हमारे पास इसका फार्मूला आ जाता है, जिसके अंदर हमारे पास लास्ट में ओ एच आता है और ये एन एन की जगह कार्बन के नंबर ऑफ कार्बन एटम्स जो है आ जाते हैं। इस तरह से हम फार्मूला बना सकते हैं। यहाँ पर कार्बन की वैल्यू टू है तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा और प्लस वन ये फाइव हो जाएगा, सी टू एच फाइव और ओ एच, तो ये हमारे पास इथाइल अल्कोहल बन जाता है। अगर हम थ्री यहाँ पर लगाए देंगे तो ये एक और हमारे पास अल्कोहल बन जाएगा और उसे हम प्रोपाइल अल्कोहल कहते हैं। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इथाइल अल्कोहल की। इसके साथ अगर हम रिएक्ट करेंगे किसी मेटल को, जैसे कि वन ए ग्रुप के मेटल्स सोडियम पोटेशियम, तो इनसे अगर हम रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा। यहाँ पर हमें एक बात देखनी है कि यहाँ पर ये जो ओ एच लगा हुआ है, यहाँ पर जो ये एक एसिड है, ये हमारे पास जो अल्कोहल है ये एक एसिड है, ओ एच लगा हुआ है लेकिन इसका मतलब बच्चे समझते हैं कि बेस है, लेकिन ये क्या है हमारे पास एसिड है। अब इस एसिड, एसिड हमेशा प्रोटॉन डोनर होता है, तो ये H को, H प्लस को रिमूव करता है। एसिड हमेशा H प्लस को रिमूव करते हैं, तो यहाँ पर ये H प्लस को यहाँ से रिमूव करेगा, जिससे ऑक्सीजन पर एक नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और इस पर H प्लस पर पॉजिटिव चार्ज है। अब यहाँ पर इसकी वैलेंसी जो है ये हमारे पास वन ए ग्रुप के एलिमेंट्स है, तो इसकी वैलेंसी प्लस वन है और ये जाकर इस ओ ऑक्सीजन के साथ जाकर रिएक्शन कर लेंगे, जिससे हमारे पास C two H five O M बन जाएगा। एम मतलब एन ए आ जाएगा, यहाँ पर सोडियम पोटेशियम कोई भी आ सकता है एम की जगह पर। उसके साथ बाकी ये जो ओ है ये आपस में रिएक्शन करके ये हाइड्रोजन गैस बना लेंगे। तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस बन गई और हमारे पास ये, इसे हम अल्कोक्साइड कहते हैं, मिथल, मेटल अल्कोक्साइड। तो यहाँ पर ये जो है, अगर यहाँ पर सोडियम है तो इसे हम बोलेंगे सोडियम अल्कोक्साइड, क्योंकि ये अल्केन कौन सा है, ये मीथेन, इथेन है, तो हम इस, इसका जो कॉमन नेम होगा हमारे पास सोडियम मिथॉक्साइड। तो मिथॉक्स क्योंकि ये, ये इथाइल है तो इथॉक्साइड हो जाएगा यहाँ पर, तो इथॉक्साइड और यहाँ पर ये सोडियम है तो हम लिख देंगे सोडियम इथॉक्साइड। तो इस तरह से ये इसका नाम होगा। ये हम आगे जो है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वाले चैप्टर में सही से पढ़ेंगे कि इसका नाम किस तरह से दिया जाता है, रूल्स क्या हैं, ये आगे पढ़ने वाले हैं। अब हम देखेंगे रिएक्शंस विद एसिड्स। एसिड के साथ कैसे रिएक्शन करते हैं हमारे s block के एलिमेंट्स। तो सबसे पहले alkali metals react vigorously with acid. Alkali metals जो हैं ये वन ए ग्रुप के एलिमेंट्स, ये बहुत ही हाई एक्टिवली जो है रिएक्शन करते हैं एसिड के साथ और इसके साथ साल्ट बनाते हैं, क्योंकि मेटल जो है एसिड के साथ जब भी रिएक्शन करता है तो वो साल्ट बनाता है। तो अब यहाँ पर हम ये एम है हमारे पास, एम की जगह कोई भी मेटल आएगा और एच सी एल के साथ ये रिएक्शन करेगा तो हमारे पास एम सी एल बनेगा। एम की जगह कोई भी मेटल होगा, साथ में हाइड्रोजन गैस बनेगी। अगर इसका अगर हम कोई रिएक्शन देख लें तो यहाँ पर हमारे पास एक रिएक्शन है, ये देखें हमारे पास यहाँ पर सोडियम है, सोडियम को हमने लिया, साथ में एच सी एल के साथ रिएक्शन करा दिया। एच सी एल क्या है, एक एसिड है, तो ये इससे रिएक्शन करेगा और यहाँ पर सी एल के पास जो चार्जिंग है वो नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पर एच के पास पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जाकर सी एल के साथ रिएक्शन करेगा जिससे एन ए सी एल बनेगा और इसकी वैलेंसी प्लस वन है, इसकी वैलेंसी माइनस वन है, तो ये आपस में सेटिस्फाई हो जाएंगे, एन ए सी एल बन जाएगा, साथ में हाइड्रोजन गैस रिमूव होगी। तो इस तरह से अगर हम बैलेंस कर देंगे, यहाँ पर टू लगा देंगे तो हमारे पास ये बैलेंस हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरे हमारे पास टू ए ग्रुप के एलिमेंट्स हैं ये बहुत ही कम रिएक्शन करते हैं। इनका भी अगर हम रिएक्शन करा के देखें तो हमारे पास फिर से यहाँ पर सोडियम क्लोराइड बनाए, यहाँ पर कैल्शियम क्लोराइड बन जाता है। इसमें क्या होता है, हमारे पास कैल्शियम की, अ, एक, ए, टू वैलेंसी है, प्लस टू वैलेंसी है और यहाँ पर क्लोरीन की माइनस वन है, तो यहाँ पर दो क्लोरीन चाहिए होंगे एक कैल्शियम को सेटिस्फाई करने के लिए। तो सी ए सी एल टू बन गया यहाँ पर हमारे पास कैल्शियम क्लोराइड और यहाँ पर एच टू गैस हमारे पास रिलीज़ होगी। तो इस तरह से ये हमारे पास एसिड के साथ रिएक्शन करते हैं और इस इनके जो रिएक्शन होते हैं ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होते हैं। एक्सोथर्मिक का मतलब ये है कि ये हीट रिलीज़ करते हैं और ये कोई कोई रिएक्शन में वायलेंट भी होते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा हीट रिलीज़ करते हैं जिससे कोई धमाका भी हो सकता है। तो ये इन्हें बहुत ही, अ, एहतियात से रिएक्शन करना होगा। और जो हमारे पास अल्काइन, अ, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं ये बहुत ही कम रिएक्शन करते हैं, लेकिन इनके फिर भी रिएक्शंस हो जाते हैं और कुछ हद तक इनके रिएक्शंस कंप्लीट होते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चंस हैं और इनमें लिखा हुआ है कि complete and balance the following reactions. तो बुक में हमारे पास जो है पेपर में भी ऐसे ही आता है, कोई रिएक्शन लिखे होते हैं उनको हमें बैलेंस करना है और उनको कंप्लीट भी करना है, लास्ट में हमें कौन से कंपाउंड्स बनेंगे ये भी देख लेना है। तो इस तरह से बुक हमारे पास आते हैं। अब हम इनको सॉल्व करने वाले हैं, तो आइए यहाँ पर देखते हैं कॉपी पर। तो नंबर वन में हमारे पास है मैग्नीशियम और ये रिएक्शन कर रहा है एन टू के साथ। तो नाइट्राइट बनना है यहाँ पर, मैग्नीशियम नाइट्राइट। हमने नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन देखा था। ये हमारे पास मैग्नीशियम टू, अ, ग्रुप का एलिमेंट है, तो इसके अंदर जो इसकी वैलेंसी होगी वो प्लस टू होगी, जबकि नाइट्रोजन की है माइनस थ्री। तो अब इसकी वैलेंसी को सेटिस्फाई करने के लिए नाइट्रोजन यहाँ पर दो है तो इसकी वैलेंसी सिक्स होगी और हमें यहाँ पर तीन मैग्नीशियम लगाने होंगे, तो यहाँ पर कितनी इसकी वैलेंसी हो जाएगी सिक्स। तो आपस में वैलेंसी जो है वो एक्सचेंज हो जाएंगी, इसकी सिक्स, इसकी प्लस सिक्स, इसकी माइनस सिक्स। तो अब यहाँ पर हम लगा देंगे मैग्नीशियम और इसके साथ जो है वो एक मॉलिक्यूल के अंदर तीन मैग्नीशियम आएंगे, साथ में एन टू आएगा, नाइट्रोजन दो आ जाएंगे। तो इस तरह से मैग्नीशियम और सॉरी ये मैंने नीचे लिख दिया, इसको हम यहाँ पर लिख देंगे मैग्नीशियम और यहाँ पर नाइट्राइट, तो ये हमारे पास बन जाएगा मैग्नीशियम नाइट्राइट। ओके, तो ये इस तरह से रिएक्शन हमारा कंप्लीट हो गया। दूसरे में देखते हैं सोडियम, इसकी वैलेंसी प्लस वन है और यहाँ पर हमारे पास इथाइल अल्कोहल है, सेम वही जो हमने देखा था पहले। तो इसके अंदर क्या होगा, यहाँ पर ये एसिड है तो ये एक एच प्लस जो है वो रिलीज़ कर देगा और यहाँ से आकर ये सोडियम यहाँ पर अटैच होगा, होगा क्योंकि इस ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होगा, तो इसीलिए यहाँ पर ये सोडियम आकर अटैच हो जाएगा। तो अब हम इसका कैसे लिखेंगे, यहाँ पर सी टू एच फाइव ये इथाइल अल्कोहल है, इस ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर एन ए लग जाएगा, तो ये हमारे पास जो है वो सो, सोडियम इथॉक्साइड बन गया। सोडियम इथॉक्साइड यहाँ पर बन गया है और इसके साथ साथ यहाँ पर एच टू गैस रिलीज़ होगी। तो यहाँ पर देखें एक हाइड्रोजन है, हमें यहाँ पर दो एच, एक हाइड्रोजन गैस को रिमूव करने के लिए दो चाहिए, तो इसीलिए हम यहाँ पर टू लगा देंगे और यहाँ पर भी टू लगा देंगे। ये हमारे पास इक्वेशन जो है बैलेंस हो जाएगी, यहाँ पर भी हम टू लगा देंगे, तो इस तरह से ये इक्वेशन भी बैलेंस हो गई और ये हमारे पास रिएक्शन कंप्लीट हो गया। नंबर थ्री में आते हैं, यहाँ पर पोटेशियम है और ये H two S O four है। आ, ये हमारे पास एक एसिड है, तो पोटेशियम का एसिड के साथ रिएक्शन हो रहा है। यहाँ पर हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है सल्फेट पर, तो यहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज वाला यहाँ पर आकर इस पोटेशियम के साथ अटैच हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा potassium sulphate K two S O four. तो यहाँ पर देखें K two S O four यहाँ पर बनना है। अब इसके अंदर के टू जो है यहाँ पर दो है, तो हम यहाँ पर दो लगा देंगे। और तो यहाँ पर जो वैलेंसी थी हाइड्रोजन की, वो हाइड्रोजन की थी प्लस वन, तो दो हाइड्रोजन है तो प्लस टू होनी थी, यहाँ पर प्लस टू होनी थी। अब यहाँ पर ये दो लगा देंगे हम कैल्शियम, इसीलिए पोटेशियम यहाँ पर दो लगाने होंगे ताकि इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई हो। तो इस तरह से इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई और अब यहाँ पर ये रिएक्शन कंप्लीट हो गया, जिसके अंदर हमें मिलेगा हाइड्रोजन गैस, क्योंकि ये एच टू है, ये हाइड्रोजन गैस यहाँ पर बना लेगा। नंबर फोर में आते हैं। नंबर फोर में हमारे पास है बेरियम और ऑक्साइड बना रहा है। तो हमें ये पता है कि बेरियम हमेशा पर ऑक्साइड बनाता है, ये आपको याद करना होगा, बेरियम पर ऑक्साइड बनाता है। बेरियम जो है टू ए ग्रुप से है, तो इसकी वैलेंसी होगी प्लस टू और यहाँ पर ऑक्सीजन की है माइनस वन, क्योंकि ये पर ऑक्साइड है तो माइनस वन है। अब बेरिलियम की, बेरियम की जो है इसकी वैलेंसी अगर हमें सेटिस्फाई करनी है तो प्लस टू, यहाँ पर हम दो ऑक्सीजन लगाएंगे ताकि इसकी भी माइनस टू हो जाए। तो बेरे, एक बेरिलियम के साथ दो हमें ऑक्सीजन लगाने होंगे, तो ये हमारे पास बन जाएगा beryllium oxide, B A O two, ये बेरिलियम ऑक्साइड है जो बना है बेरिलियम और ऑक्सीजन के रिएक्शन के लिए। उसके बाद हमारे पास है कैल्शियम और वाटर का reaction. Calcium two A group का एलिमेंट है तो इसकी वैलेंसी होगी प्लस टू। वाटर को भी हम यहाँ पर तोड़ देंगे एच और H H negative ion, O H negative ion में, तो यहाँ पर हाइड्रोक्साइड बनना है कैल्शियम का। अब यहाँ पर कैल्शियम के साथ कितने हाइड्रोक्साइड लगेंगे, तो यहाँ पर इसका आंसर है टू, क्योंकि एक हाइड्रोक्साइड पे एक चार्ज है, यहाँ पर कैल्शियम पर दो चार्ज है, तो यहाँ पर दो ओ एच लगाने होंगे एक कैल्शियम के साथ, ताकि इसकी जो वैलेंसी है वो हमारे पास हो जाए माइनस टू हो जाए, यहाँ पर प्लस टू है तो यहाँ पर माइनस टू हो जाए। तो इस तरह से ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हमारे पास बन गया और साथ में हमारे पास एच टू गैस रिलीज़ होगी। अगर हम इक्वेशन को बैलेंस करें तो यहाँ पर हम लगा देंगे टू, ठीक है। तो यहाँ पर दो ये और ये चार हमारे पास हाइड्रोजन हो गए और दो ऑक्सीजन। तो इस तरह से ये हमारे पास रिएक्शन कंप्लीट हो गए। तो इन्हें आप नोट कर सकते हैं। एक और छोटा सा टॉपिक जो है इस वीडियो में हम कवर कर लेते हैं वो है flame test for S block elements. तो s block elements के अंदर Flame टेस्ट कैसे, अब Flame टेस्ट क्या होता है? Flame test is a qualitative method used to identify the presence of alkali metals based on the characteristics of flame colours. तो जब भी किसी, किसी मेटल को अगर हमें जानना है कि ये कौन सा मेटल है, उसको पहचानना है, तो इसके लिए हम कुछ टेस्ट करते हैं और वो टेस्ट जो है वो क्वालिटी के बेस पर होते हैं, उन्हें हम क्वालिटेटिव मेथड कहते हैं। अब क्वालिटेटिव मेथड में क्या होगा, यहाँ पर Flame टेस्ट के अंदर हम जो है वो किसी मेटल को जलाएंगे, किसी अल्कली मेटल को जलाएंगे और वहाँ पर उसके जो फ्लेम होगा, उसकी जो आग होगी, उसका एक कलर होगा, उस कलर के बेस पे हम पहचानेंगे ये कौन सा मेटल है। तो इस तरह से ये टेस्ट काम करता है। इस टेस्ट में जो है वो किसी मेटल को जलाया जाता है जिससे हमें पता चलता है कि वो मेटल किस, कौन सा मेटल है। तो यहाँ पर कलर्स हैं, ये, ये अगर, अ, लिथियम जो है ये रेड कलर करता है फ्लेम के अंदर, तो अगर रेड कलर आ रहा है तो हमें पता चल जाएगा कि ये लिथियम है। तो अब हम यहाँ से थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर देखते हैं। When alkali metals or its compounds burn in flame, अगर हम अल्कली मेटल्स या उसके कंपाउंड्स को अगर हम बर्न करेंगे फ्लेम के अंदर, आग के अंदर, the electrons in their lower energy orbitals jumps to higher due to orbitals due to the absorption of energy from the flame. तो हम जैसे ही फ्लेम देंगे तो क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उस एलिमेंट के, वो इलेक्ट्रॉन्स, अ, लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल तक जाएंगे। हायर का मतलब क्या है, यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन होगा तो इसको एनर्जी मिलेगी तो ये नेक्स्ट शेल की तरफ जाएगा और यहाँ पर ये पहुँच जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र होंगे दूसरे शेल के अंदर। तो इस तरह से ये, अ, जैसे ही यहाँ पर होंगे, अ, ऊपर जाएंगे तो उसके बाद जब ये वापसी आएंगे तो ये एक एनर्जी रिलीज़ करेंगे, किसके फॉर्म में, स्पेसिफिक लाइट के फॉर्म में। वो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ की, अ, ये जब वापसी आएंगे यहाँ पर उसी शेल में तो ये एक तरह की एनर्जी रिलीज़ करेंगे और वो एनर्जी जो होगी वो एनर्जी डिफरेंट वेवलेंथ की होगी और वो लाइट जो होगी वो हमें कलर्स के फॉर्म में वहाँ पर नज़र आएगी। तो इस तरह से वो, अ, कलर कर देते हैं किसी भी फ्लेम को। अब यहाँ पर फ्लेम के कलर्स लिखे हुए हैं कि कौन सा एलिमेंट किस तरह का कलर ज़ाहिर करता है, जिससे हमें पता चलेगा कि ये कौन सा एलिमेंट है। तो अगर हमारे पास फ्लेम के अंदर रेड कलर आ रहा है तो इसका मतलब है वो लिथियम मेटल है। उसके बाद अगर येलो कलर आ रहा है तो सोडियम है। वायलेट कलर आ रहा है तो हमारे पास है पोटेशियम। तो यहाँ पर ये देखें वायलेट कलर है पोटेशियम। रूबिडियम जो है ये हमारे पास एक और कलर निकलता है जिसका नाम है रेड वायलेट, तो ये थोड़ा सा डार्क होता है, थोड़ा सा रेड होता है वायलेट। और उसके बाद सीजियम जो है ये ब्लू वायलेट जो है वो डार्क वायलेट निकालता है। उसके बाद बेरिलियम जो है इसका कलर कोई नहीं होता, सही से करेक्टरिस्टिक्स नहीं होता। उसके बाद मैग्नीशियम जो है ये सिल्वर वाइट हमारे पास ज़ाहिर करता है, सिल्वर वाइट कलर का। उसके बाद सीजियम जो है ये ऑरेंज कलर निकालता है और स्ट्रोंटियम डीप रेड, बहुत ही गहरा रेड जो है वो स्ट्रोंटियम से ज़ाहिर होता है। बेरियम जो है पेल ग्रीन, बहुत ही ग्रीन कलर का जो होता है वो हमारे पास ज़ाहिर होता है। तो इस तरह से जो भी कलर आएगा हम एक यहाँ पर डिवाइस यूज़ करते हैं, उसमें हम वो मेटल लगा देते हैं और उसका कलर जिस तरह का होगा उससे हमें पता चलेगा कि वो कौन सा मेटल है। तो इस तरह से ये हमारे पास आज का टॉपिक कंप्लीट हुआ। इसमें हमने दो टॉपिक कवर कर लिए। होपफुली आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इससे इस तरह से बुक से पढ़ना पसंद आता है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं ताकि हम बुक से ही पढ़ाना स्टार्ट कर दें। और thank you so much for watching. Next video में हम नेक्स्ट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।